नमस्कार दोस्तों, एक आम इन्वेस्टर आपका हमारे जैसा सबसे बड़ी गलती जो करता है वो ये है कि वो कुछ स्टॉक्स में इन्वेस्ट करके सोचता है कि अगले दिन से ही उसमें प्रॉफिट आना शुरू हो जाए, तो ऐसा नहीं होता है और फिर टेंशन में आकर के और लॉस बुक करके और वो बाहर निकल जाते हैं। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम से बचने का कोई सॉल्यूशन है क्या? तो बिल्कुल सॉल्यूशन है, और वो सॉल्यूशन है सही Mutual Fund को पहचान के उसमें सही तरीके से इन्वेस्ट करना। अब क्वेश्चन ये है कि भाई 1500 Mutual Fund की स्कीम है इंडिया में, उससे भी ज़्यादा, तो कौन सा सही Mutual Fund कैसे पहचाने, तो उसका कोई तरीका है क्या? तो दोस्तों यहाँ फिर से एक गुड न्यूज़ है कि तरीका है और वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। step by step तरीके से जानेंगे कि सही Mutual Fund को कैसे पहचानें, सेलेक्ट कैसे करें, एनालाइज कैसे करें और फिर उसमें इन्वेस्टमेंट करने का क्या तरीका अपनाएं। सो दोस्तों बहुत ही स्पेशल वीडियो है, इंफॉर्मेटिव है और आपको नया बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसे मिस मत करिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आधा वीडियो छोड़ के जाने से दोस्तों आपका ही नुकसान है। मैं तो क्या कहूं, कह ही सकता हूं, लेकिन नुकसान आपका रहता है। तो आप सच्ची में फायदा चाहते हैं ना, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, इसमें मेरा नहीं आपका फायदा है। तो स्टार्ट करते हैं Sagarnomics में आज Mutual Funds. दोस्तों Mutual Fund में सबसे पहले हम ये जान लें कि Mutual Fund कई तरीके के होते हैं और आज हम उसमें डेट के, इक्विटी के, हाइब्रिड, सेक्टोरल वगैरह वगैरह बहुत सारे Mutual Funds होते हैं और आज उनको स्क्रीन करेंगे सबसे पहले हम लोग। तो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि स्क्रीन कैसे करना है। सो लेट्स बिगिन. यहां पर आप ये देख रहे हैं कि ये मॉर्निंग स्टार डॉट इन है। आप कोई सी भी वेबसाइट खोल लीजिए, ज़रूरी नहीं कि ये खोलें। आप मनी कंट्रोल पे, रेडिफ पे या आपको जहां भी कहीं मिले, वैल्यू रिसर्च ऑनलाइन, बहुत सारी वेबसाइट्स पे आपको Mutual Funds के बारे में जानकारी मिल जाएगी। बहरहाल अगर आप देखें तो सबसे पहले वहाँ कुछ फिल्टर्स मिलेंगे। तो आप फिल्टर्स में आप देखोगे तो ये कहेंगे इंडिया ओपन एंडेड फंड या फिर close ended fund. Open ended वो होते हैं दोस्तों जो कभी भी खरीदो कभी भी बेचो। क्लोज एंडेड वो होते हैं जो आप जब ओपन है वो फंड कुछ टाइम के लिए तब तक ही आप उसमें खरीद सकते हैं, उसके बाद आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, लेकिन वो एक्सचेंज पे ट्रेड हो सकते हैं, बाद में ट्रेडिंग हो सकती है उसमें। लेकिन फंड वैल्यू में ऐसा नहीं है कि नए इन्वेस्टर जुड़ गए पुराने हट गए, ऐसा नहीं होगा उसमें। यहाँ बात करते हैं फंड की कंपनीज, तो आप देखिए बहुत सारी कंपनीज है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल है, जेएम फाइनेंशियल है, एलआईसी Mutual Fund है, महिंद्रा है, and so many and so forth. फिर बात करें डिस्ट्रीब्यूशन, तो आपको कैसा फंड खरीदना है, क्या आप इनकम के लिए फंड चाहते हो, रेगुलर इनकम के लिए? भाई जैसे मान लीजिए आप सपोज करिए रिटायरमेंट की एज के आसपास में है और आपको ऐसा फंड, ऐसा तरीका चाहिए कि आपको हर महीने कुछ पेंशन की जैसे कुछ पैसा आता रहे, डिविडेंड इनकम मिलती रहे, तो आप इनकम वाला फंड लीजिए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका फंड ग्रो हो और आपको बहुत सारा उसमें ग्रोथ मिले और आपका रिटर्न ज़्यादा आए, तो उस केस में आपको ग्रोथ को फंड को लेना होता है। डिफरेंस ये है कि ग्रोथ फंड में प्रॉफिट जो होता है वो री इन्वेस्ट होता है, जो डिविडेंड होता है वो री इन्वेस्ट हो जाता है, यानी वो चक्रवृद्धि ब्याज की तरह से चलता रहता है, कंपाउंडिंग की तरह से। नेक्स्ट है दोस्तों, इसके अलावा कैटेगरी कौन सी है, तो कैटेगरीज में से आप यहाँ बहुत सारी कैटेगरीज होती है, लेकिन आज हम एक इक्विटी का ही Mutual Fund लेंगे और उसको एनालाइज करेंगे। तो आप यहाँ पर कोई सा भी ले लीजिए, मैं ले लेता हूँ multi cap, small cap, large cap, ये सब भी मौजूद होते हैं इनमें। ऑनगोइंग चार्जेस, चार्जेस कितने लगे हैं। अब दोस्तों यहाँ ना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, Mutual Fund ना अधिकतर जो मेरे दोस्त हैं जिनको मैं जानता हूँ, आपके जैसे ही प्रिय मित्र हैं, वो सारे के सारे Mutual Fund खरीदते टाइम पर एक चीज को सबसे ज्यादा वेटेज देते हैं और आप भी निश्चित रूप से उसी को देते होंगे। जरा वीडियो रोकिए और मुझे एक बार ये बताइए कमेंट सेक्शन में लिख के कि Mutual Fund खरीदने में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस किस चीज को देते हैं आप। ये प्लीज रोक के जरूर करिए, मुझे क्यूरियोसिटी है, क्या देख के Mutual Fund खरीदते हैं। उम्मीद करता हूं आंसर दे दिया होगा। और आप में से जिन जिन लोगों ने रिटर्न लिखा है वो भी उसमें यस करके लिख दीजिए कि हमने रिटर्न लिखा है। तो दोस्तों जिन्होंने रिटर्न लिखा है क्या वो सही है? तो मेरा जवाब है दोस्तों, I am sorry to disappoint you, but return देख करके Mutual Fund खरीदना दुनिया की सबसे बड़ी गलतियों में से एक है। कभी भी मत करना ऐसा। रीजन क्या है? रीजन है the past performance is never the guarantee of the future performance. आप पांच साल का ट्रैक रिकॉर्ड या उससे ज्यादा को उठा के देख लिए, अधिकतर म्यूचुअल फंड्स में सब में अप डाउन अप डाउन आते हैं। कल का जो परफॉर्मर था, विनर था, आज का वो लूजर है, और इसका उल्टा भी उतना ही सच है। तो रिटर्न देख करके Mutual Fund कभी भी नहीं खरीदना। तो फिर क्या देख के खरीदना, देखते हैं ना स्क्रीन पर। अब यहां है ऑनगोइंग चार्जेस। तो सबसे पहले तो ये देख के खरीदना कि चार्ज कितना लग रहा है, खर्चा कितना हो रहा है, बंदी कितनी देनी है, किराया कितना देना है। और फिर है मैनेजमेंट स्टाइल, एक्टिव मैनेजमेंट या पैसिव मैनेजमेंट, इसको अभी आप छोड़ दीजिए। अब हम चलते हैं फिर मॉर्निंग स्टार रेटिंग्स। अब ratings gold, silver, five star, four star ये दी जाती है दोस्तों Mutual Fund के जो रिसर्चर्स होते हैं उनके द्वारा, लेकिन ये अलग-अलग हो सकती है, ज़्यादा डिफरेंस आ सकता है इनमें। हर वेबसाइट पे डिफरेंट रेटिंग आपको मिल सकती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देनी। फाइव स्टार, फोर स्टार ये दोनों अच्छे हैं, गोल्ड सही है, सिल्वर सही है, ब्रॉन्ज भी कंसिडर कर सकते हो, बाकी सबको छोड़ दो आप। और उसके बाद में आप इनमें नीचे फंड्स देख सकते हैं। तो जो मैंने इसको कमांड दी है उसके हिसाब से इसने फंड्स मुझे शॉर्टलिस्ट करके दे दी हैं। अब हम इनमें से फंड एक पिक करेंगे और उसको एनालाइज करेंगे।
तो यहाँ आप ये देखिए कि अब मुझे कौन सी तरीके से फंड को एनालाइज करना है, क्या चीज़ को इंपॉर्टेंस दूं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों ऑनगोइंग चार्जेस। जिसका चार्ज कम है हम तो बस वही फंड लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसमें चार्जेस की तो ज़्यादा कोई जगह है नहीं, मिला नहीं ऐसा कुछ, बट कोई नहीं, हम लोग इसमें से ले लेते हैं, एक फंड पिक कर लेते हैं, बाकी डिटेल में हम आने वाली किसी वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। मान लीजिए मैंने ले लिया निप्पॉन इंडिया मल्टी कैप, क्या है ये, निप्पॉन इंडिया फंड। अभी एक बार ओपन हो जाए वो देख लेते हैं। ये मॉर्निंग स्टार जो है काफ़ी अच्छी वेबसाइट है, लेकिन ये थोड़ी सी हैवी है और थोड़ी सी स्लो होती है तो टाइम लग जाता है इसमें, बट इस पर एनालिसिस और डेटा काफ़ी अच्छा मिल जाता है। अब आपके सामने Nippon India multi cap fund खुल गया। अब देखिए पहला काम सबसे पहले क्या करना है, बाकी डेटा देखना है बाद में। सबसे पहले आप चलो कहां पर, फैक्ट शीट पर। फैक्ट शीट पे जाके फैक्ट शीट खोलते हैं और इसमें आपको इस फंड के बारे में काफ़ी हद तक जानकारी मिल जाएगी। अधिकतर लोग तो फैक्ट शीट ना देखते हैं ना खोलते हैं, वो सीधा उस पर बस एक्शन शुरू। अब इसको हम लोग फुल स्क्रीन कर लेते हैं। एक सेकेंड ना, ये देखिए दोस्तों आपके स्क्रीन पर जो है इसकी आ, ये खुल गई है फैक्ट शीट। अब फैक्ट शीट को हम लोग ना एक बार एनालाइज करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज क्या है कि दोस्तों ये है फंड किसमें, फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में। दूसरी बात, इस फंड का ऑब्जेक्टिव क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको जानना, क्योंकि फंड के ऑब्जेक्टिव से डिपेंड करता है कि क्या आपको उसमें पैसा लगाना चाहिए या नहीं। अच्छा, ये फंड्स ना सारे के सारे फाइनेंशियल गोल्स को ध्यान में रख के खरीदने चाहिए कि आपको रिटायरमेंट के हिसाब से पैसा चाहिए या आपको अपने बच्चे की एजुकेशन के हिसाब से चाहिए। हालांकि इस नाम पे मिस सेलिंग बहुत होती है मार्केट में, इंश्योरेंस कंपनियां भी करती रहती है, फंड्स भी करते रहते हैं। मुझे तो आज तक कोई ऐसी इंश्योरेंस कंपनी मिली नहीं जो कि जो वो बोलती है कि ये गोल आपका फाइनेंशियल गोल पूरा हो जाएगा इस पैसे से, तो वो कर पाई हो। आपको मिली हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि सारी इंश्योरेंस कंपनीज कम इन्वेस्टमेंट कंपनी जो पॉलिसीज होती है उसका पाँच छः परसेंट के आसपास में रिटर्न आता है, जो हमेशा ही कम पड़ता है, क्योंकि आपकी जो इन्फ्लेशन है वो छः सात परसेंट से ऊपर चलती है लगभग, तो हमेशा जितना पैसा चाहिए उससे कम ही मिल पाता है उससे। फिर भी insurance is the most essential चीज़ जो आपके पास होनी चाहिए। चलिए अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर ये जो देख रहे हैं आप कि इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव का क्या रोल है, कि आपको देखिए कि इन्वेस्ट किस तरह से करेंगे। तो यहाँ ये लिख रखा है क्योंकि उससे आप इसको अपने फाइनेंशियल गोल के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। Primary investment objective of the scheme is to seek and generate capital appreciation, यानी कि आपका फंड वैल्यू बढ़े, and provide long term growth opportunities by investing in a portfolio constituted by equity securities and equity related securities, and secondary objective is to generate constant returns by investing in debt and money market securities. अब यहां दो चीजें होती है दोस्तों। पहली चीज क्या है कि ये अपने कैपिटल को बढ़ाने के लिए, यानी आपने जो मान लीजिए सपोज करिए हजार रुपया लगाया, तो इसको बढ़ाने के लिए सबसे पहले इक्विटीज में इन्वेस्ट करेंगे। इक्विटीज क्या देंगे आपको, यानी कि शेयर्स क्या देंगे, वो देंगे ग्रोथ लॉन्ग टर्म में। अब आज आपने मान लीजिए इन्फोसिस खरीदा और कल आप चाह रहे हैं लॉन्ग टर्म ग्रोथ, तो कैसे होगी, मान लो कर गिर गया, पर अगर पांच साल में आप देखेंगे या दस साल में तो वहां ग्रोथ आपको दिखेगी, मतलब अच्छी कंपनीज में ग्रोथ दिखती है। अब दूसरा ये कह रहे हैं कि लेकिन सेफ्टी के हिसाब से आप इसमें डेट में भी इन्वेस्ट करेंगे। डेट का मतलब क्या होता है दोस्तों, वो फिक्स्ड मार्केट की, जैसे गवर्नमेंट बॉन्ड्स हो गए आपके, जैसे हमारे एफडी होती है बैंक की, उस टाइप की चीजें में जहां से एक फिक्स इनकम इनको मिलती रहे, तो दोनों को बैलेंस कर रहे हैं, ये इनका ऑब्जेक्टिव है। अब सबसे पहले आप पूछो अपने आप से कि क्या आपको कैपिटल की ग्रोथ चाहिए बहुत सारी, मतलब बहुत सारा रिटर्न चाहिए थोड़ी बहुत रिस्क के साथ, या फिर आप मॉडरेट रहना चाहते हो कि ठीक ठाक रिटर्न मिलता रहे लेकिन ज्यादा रिस्क भी ना हो। तो उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव को पढ़ना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट है परफॉर्मेंस। तो परफॉर्मेंस में आप ये देखोगे तो ये अलग अलग कंपनी की परफॉर्मेंस है। सॉरी, सबसे पहले जो रेड में दिख रही है वो है आपकी फंड की परफॉर्मेंस, फिर ग्रीन में जो आपको दिख रही है वो बेंचमार्क की परफॉर्मेंस है। अब बेंचमार्क का मतलब कि जिस को देख के ये अपने रिटर्न को कंपेयर करते हैं। अब इस केस में बेंचमार्क जो है मान लीजिए निफ्टी है, ये यहां लिख रखा है इन्होंने, बेंचमार्क है बीएसई 500 इंडेक्स, तो और ये यहाँ पर निफ्टी 500 मल्टी कैप इंडेक्स, ये बेंचमार्क है। तो उस इंडेक्स के मुकाबले में क्या कम है या ज्यादा है, वो रिटर्न आप यहाँ देख सकते हैं। अगर ज्यादा अच्छा रिटर्न दिया है, इसका मतलब बेंचमार्क को इन्होंने बीट किया है, इन्होंने अल्फा कमाया है, यानी कि एक्स्ट्रा रिटर्न दिया है जो इस केस में नहीं दिख रहा है। तीसरा है कैटेगरी, कि इसी कैटेगरी में बहुत सारे फंड हैं, उनसे उनमें से इस फंड की परफॉर्मेंस कैसी है। बट ओवरऑल ये डिस्कशन किसके बारे में हो रहा है, रिटर्न्स के बारे में। तो आपको पता है रिटर्न्स तो आखिरी चीज होती है देखने की। और मॉर्निंग स्टार कैटेगरी रेटिंग करिए चार, तो वो एक कंफर्टेबल पॉइंट है, ठीक है। अब यहाँ पर ये सारे रिटर्न्स देख सकते हैं आप कि 2018 में इतना दिया, 19 में इतना दिया, आगे इतना दिया, इतना दिया, इतना दिया, ये ये फंड ने इतना दिया, बेंचमार्क ने इतना दिया और कैटेगरी ने इतना दिया। तो ऑब्वियसली आप यहाँ देख सकते हो कि फंड ने ज़्यादा अच्छा रिटर्न दिया है दो हज़ार बाईस तेईस का आप अगर देखते हैं तो, एक सेकेंड दोस्तों, ये हाँ, तो फंड ने ये 20% के आसपास रिटर्न दिया है और बेंचमार्क ने यानी सेंसेक्स या जो भी ये इंडेक्स ले रहे हैं उसने रिटर्न कम दिया है। अब अगर आगे बात करें इससे तो देखेंगे कि आपकी थ्री इयर्स अल्फा, यानी अल्फा वो होता है जो कि एक्स्ट्रा रिटर्न कमा के दिया है, तो वो इन्होंने नाइन का दिया है। स्टैंडर्ड डिविएशन वगैरह को भी आप छोड़ दो, मत पढ़ो उस चक्कर में। और ट्रेलिंग रिटर्न्स, ये रिटर्न्स पहले वाले रिटर्न्स है, पर मैं आपको कहूँगा रिटर्न्स पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। किस चीज़ पे ध्यान दीजिए कि ये पोर्टफोलियो कैसा बनाते हैं और इनका ओवरऑल इक्विटी स्टाइल कैसी है। तो ये कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, लार्ज कंपनीज में, लार्ज कैप कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हैं और इनका 99.38% स्टॉक्स में लगा हुआ है और 0.62% जो पैसा है वो कैश या मनी मार्केट की इन चीज़ों में लगा हुआ है। मार्केट कैप यानी जहां इन्होंने इन्वेस्ट किया है उसमें से जायंट यानी बहुत बड़ी कंपनियां जो है उनमें 31% पैसा पड़ा हुआ है, 30% के आसपास लार्ज कैप कंपनीज में है, मीडियम कैप कंपनीज में 34% है, स्मॉल कैप में थोड़ा सा 3-4% है और माइक्रो कैप में तो लगभग नहीं के बराबर है। और उसकी वजह यही है कि जितनी कैप कम होती जाती है, कैप का मतलब ये वाली कैप नहीं बल्कि मार्केट कैपिटलाइजेशन, जितनी कैप कम उतनी रिस्क ज़्यादा, क्योंकि छोटी मार्केट, अब देखो कई मेरे दोस्त ना स्मॉल कैप कंपनीज खरीद के बैठ जाते हैं तो उसमें ना सेलर बायर ही नहीं मिलेंगे आपको, यानी वहाँ लिक्विडिटी नहीं है। लार्ज कैप में फायदा ये कि वहाँ लिक्विडिटी हमेशा होती है कि आप खरीद सकते हो, बेच सकते हो जब चाहो जब। तो यही फंड मैनेजर भी यहाँ पर करने की कोशिश कर रहा है। अब इसके बाद में हम इसमें नेक्स्ट चीज क्या देखें वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए ये तो हमने बेसिक चीजें इसकी देख ली है। अब यहाँ इसका दोस्तों ये पोर्टफोलियो है। पोर्टफोलियो में आप यहाँ देख सकते हैं साफ तौर पे कि ये कौन-कौन सी कंपनीज में इन्वेस्ट करता है। तो इसको यहाँ फैक्ट शीट में खोलना थोड़ा सा मुश्किल है, मैं डायरेक्टली वैसे खोल लेता हूँ इसको। यहाँ देखिए ये है ओवरव्यू, थोड़ा सा स्लो है दोस्तों, I am really sorry. चौदह मिनट का वीडियो तो हो भी गया है और ये साइट खुल नहीं रही है, कमाल है। थोड़ा सा और इंतजार दोस्तों बस। हम्म, अब कुछ दिखा। तो ये देखिए, ये तो कंपनी का ओवरव्यू आ गया इसके अंदर। देखो फैक्ट शीट में आपको फैक्ट्स मिलेंगे, लेकिन आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो देखनी है वो मैं अब बताने जा रहा हूं आपको। कौन सी? सबसे पहले तो आप इसमें देखिए कि रिटर्न इसका जो, जो इसका एक्सपेंस रेशियो है वो कितना है। तो यहाँ देखेंगे 0.97%। तो एक्सपेंस रेशियो देखना बहुत ज़रूरी है। तो जिसका सबसे कम हो आप वो फंड को ज़्यादा प्रायोरिटी दो। यानी कितना भी अच्छा फंड हो लेकिन अगर एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा है तो इसका मतलब उसका खर्चा ज़्यादा है। यानी आपको अगर वो 15% कमा के दे रहा है और 2% उसमें मान लीजिए कि एक्सपेंस रेशियो है तो इसका मतलब 13% ही आपकी जेब में आएगा, ठीक है। जबकि अगर मान लीजिए एक ऐसा फंड है जिस जो आपको सिर्फ 12% कमा के दे रहा है, लेकिन आ, या मान लीजिए आपको सिर्फ 14% कमा के दे रहा है लेकिन उसका एक्सपेंस रेशियो मान लीजिए 0.5 है, तो उस केस में आपकी जेब में नेट 13.5% आएगा। इसका मतलब हमेशा वो फंड लो जिसका रेशियो जो है वो कम हो, एक्सपेंस रेशियो सबसे कम हो। दूसरा, टोटल एसेट्स। बहुत बड़े फंड के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि वो अलग-अलग कंपनीज में इन्वेस्ट नहीं कर सकता बिकॉज ऑफ सेबीज रूल्स। क्योंकि अगर बहुत बड़ा फंड है और उसने मान लीजिए सोचा कि चलो मैं 1000 करोड़ रुपए लगा देता हूं यहाँ पे, तो कई कंपनीज का तो वो 50% शेयर होल्डिंग से भी ऊपर चला जाता है, तो वो अच्छी कंपनीज में बिकॉज ऑफ दैट वो नहीं कर पाते। तो फंड की साइज छोटी या मीडियम होनी जरूरी है। नेक्स्ट है दोस्तों, इसके बाद आप देखिए कि लोड कितना है इसके ऊपर। लोड होता है एग्जिट लोड मोस्टली, कि जब आपने रखा जब तक तो रखा, जब आप फंड सेल करने जाते हैं तो आपको फंड कुछ चार्जेस काट लेता है एग्जिट लोड के लिए। क्यों? क्योंकि उनकी फंड वैल्यू कम हो जाती है ना, तो वो नहीं चाहते कि इन्वेस्टर्स छोड़ छोड़ के जाए। तो ऐसे केस में आपको देखना होगा कि इन्वेस्टर को कितना परसेंट एग्जिट लोड देना पड़ेगा। इस केस में 1% है। अब आप इसको कंपेयर करके दूसरी कंपनी से देख सकते हैं तो आपको पता पड़ जाएगा कि किस फंड में कितना फायदा है। नेक्स्ट है दोस्तों कैटेगरी। हमने देखा कि जो इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव है उसके हिसाब से हमने कैटेगरी सेलेक्ट कर रखी है। और इसके अलावा फिर लास्ट में जाकर के आप ये देखेंगे इसके अंदर के रिटर्न आपको कितना मिल रहा है। इसके अलावा आपको ये भी देखना है कि टर्नओवर कितना कर रहा है। टर्नओवर भी दोस्तों कम होना जरूरी है, क्योंकि ज्यादा टर्नओवर का मतलब है कि जो फंड मैनेजर है वो बार बार शेयर्स खरीद रहा है, बार बार बेच रहा है। मान लीजिए आज उसने इन्फोसिस खरीदा, एक महीने बाद वो बेच करके टीसीएस ले रहा है, तो उसका तो कुछ नहीं गया, लेकिन जो इन्वेस्टर है उसके रिटर्न में से security transaction tax, stamp duty, ये सारे जो है वो माइनस हो गए, ब्रोकरेज वगैरह वो वो लगने की वजह से उसका रिटर्न कम हो गया। तो टर्नओवर रेशियो बहुत ज्यादा होगा तो बहुत अच्छा नहीं होगा। तो दोस्तों ये चीज आप देखिए। इसके अलावा पोर्टफोलियो पर नजर डाल दीजिए आप कि इसने कौन सी कंपनीज में ज्यादा इन्वेस्ट किया हुआ है। आ, साथ में जो फंड मैनेजर है उसका ट्रैक रिकॉर्ड क्या है कि फंड मैनेजर कौन सा रहा हुआ है, उसने पहले कहाँ काम किया हुआ है। वो अगर आप वो सब सब नहीं भी देख सकते तो एक बार इसके पोर्टफोलियो पे आप नज़र जरूर डाल दीजिए। जैसे इसने एचडीएफसी बैंक में साढ़े छः परसेंट के आसपास में इन्वेस्ट कर रखा है और शेयर इसने बढ़ा भी दिया है अपना। इसके अलावा जो लिंडे इंडिया है इसको आप देखिए जाकर के कि भैया इसमें इसने सवा पाँच परसेंट क्यों कर रखा है। एक्सिस बैंक, ई आई एच और ये आई सी आई सी आई बैंक, इनमें सब में इसने इन्वेस्ट कर रखा है और इतनी इतनी इन्वेस्टमेंट इसने कर रखी है। तो इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि Mutual Fund में कौन सी चीज़ें ये ये, ये वाला फंड कर रहा है और आपको इससे फायदा है कि नुकसान है। दोस्तों एक वीडियो में सारी चीज़ें कवर करना तो खैर बहुत मुश्किल है, लेकिन मैंने आपको एक नटशेल में बताने की कोशिश की है कि Mutual Fund में आपको एक्चुअली इन्वेस्टमेंट करते टाइम रिटर्न पे फोकस सबसे लास्ट में करना चाहिए। सबसे पहला फोकस करना चाहिए एक्सपेंस रेशियो पे। जितना कम एक्सपेंस रेशियो उतना अच्छा। बाकी इसके अलावा फंड की साइज भी छोटी या मीडियम होगी तो ज़्यादा अच्छी है। तीसरा ये है कि आपको देखना टर्नओवर कम होना चाहिए उसका। और चौथी चीज़ है दोस्तों कि रेटिंग जो है वो लास्ट में वो जो फाइव स्टार रेटिंग, फोर स्टार रेटिंग वाले जो फंड्स होते हैं वो कंपैरेटिवली बेटर होते हैं, कम रिस्क में ज़्यादा अच्छा रिटर्न देते हैं। और लास्ट चीज़ है वो है कि एक्चुअल रिटर्न देखना। दोस्तों इसी सीक्वेंस में अगर आप फंड को एनालाइज करेंगे तो आप मान के चलिए कि अच्छे फंड्स आप सर्च भी कर लेंगे और उनमें एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करेंगे तो रिस्क भी कम रहेगी। अगर कोई मुझसे पूछे कि आप लमसम में इन्वेस्ट करने के लिए कहोगे कि एसआईपी में, तो मेरा आंसर हमेशा एसआईपी ही होगा, क्योंकि उसमें आपको तीन फायदे मिलते हैं। पहला फायदा डाइवर्सिफिकेशन का, क्योंकि आप एक अकेले स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं कर रहे बल्कि बहुत सारे पोर्टफोलियो में कर रहे हो। दूसरा फायदा रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का, यानी कि आपका हजार रुपया, दस हजार रुपया जो भी आप पर मंथ डालते हो उससे यूनिट्स खरीदी जाती है। तो जब यूनिट्स की प्राइस कम होती है, जब मार्केट गिरता है तो आपके पास ज़्यादा यूनिट्स आ जाती है, और जब मार्केट उठता है तो आपकी फंड वैल्यू बढ़ जाती है। अब तीसरी चीज़ है वो है कंपाउंडिंग का इफेक्ट, यानी यहाँ पर आपको ग्रोथ ऑप्शन जब आप सेलेक्ट करते हो तो जो फंड वैल्यू है उसमें जब डिविडेंड यील्ड होता है, ऐड होता है, तो फंड वैल्यू बढ़ जाती है और अगला रिटर्न उसके ऊपर कैलकुलेट होता है। इस तरह से चक्रवृद्धि ब्याज या कंपाउंड इंटरेस्ट वाले फॉर्मूले से आपकी फंड वैल्यू बढ़ती जाती है। इस वजह से सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान ज़्यादा अच्छा है लमसम से। लेकिन कभी फंड बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है या कोई स्पेशल सिचुएशन में आप चाहो तो लमसम को भी कंसिडर कर सकते हो। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में आपसे जल्दी ही मिलेंगे, लेकिन तब तक आज आपने इस Mutual Fund के वीडियो में क्या सीखा और क्या आपको अच्छा लगा और क्या अच्छा नहीं लगा वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आने वाले दिनों में अगर आप कहोगे तो Mutual Funds पे और वीडियोस बनाएंगे। ये बहुत बड़ा फील्ड है और बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है। मैं आपको वो सारे Secrets बताऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट जो बड़े-बड़े फंड मैनेजर्स आपको नहीं बताते हैं। दोस्तों मेरी आपकी दोस्ती आगे बनी रहे, हमारा रिश्ता इसी तरह से जुड़ता रहे। आपका विश्वास, आपका प्यार मुझे हौसला देता है और अच्छी मेहनत करके आपके लिए बेटर कंटेंट लाने की। लेकिन अब आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस कंटेंट को अपने अधिकतर दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं। फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, जहां भी मौका मिलता है। और साथ में वीडियो यूट्यूब पर ज़्यादा लंबा कर नहीं सकते हैं, लेकिन जब डिटेल्ड वीडियो बनाने की बात आती है तो आप में से बहुत से दोस्त कहते हैं कि सर आप ना शॉर्ट में नहीं, पूरा डिटेल में समझाओ। तो उनके लिए दोस्तों यहाँ मैंने आप ज्वाइन बटन पे क्लिक करिए एंड I know investing ये आप ज्वाइन कर लीजिएगा, तो वहाँ हम ऐसे ही डिटेल्ड वीडियोज आपसे शेयर करेंगे जिससे आप खुद अपने आप में एक एक्सपर्ट बन जाएंगे। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।